हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल। मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो कल की वीडियो के लिए बहुत बहुत थैंक्स। जैसे कि मैंने कल जो वीडियो डाला था तो मैंने 500 लाइक्स का एम रखा था और मुझे 500 से ज़्यादा लाइक्स आ चुके हैं, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कल की वीडियो में। तो आज का जो वीडियो वो बहुत ही कमाल का होने वाला है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, कल से मैंने वीडियो डाला था ये वाला, ठीक है। तो इसमें जो है मुझे 500 से ज़्यादा लाइक्स, यहाँ पे 519 लाइक यहाँ पे मिल चुके हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आज का जो वीडियो बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। तो आज की ट्रिक है FreeForm Window के ऊपर। तो ये ट्रिक बेसिकली सभी एंड्रॉयड डिवाइस में वर्क करती है। तो मेरे पास सैमसंग का डिवाइस है, मैंने सैमसंग का डिवाइस में ये ट्रिक आजमाई है। तो आपके पास कोई भी एंड्रॉयड डिवाइस होगा तो आप इस ट्रिक को ज़रूर अप्लाई कर पाएंगे। तो फिलहाल आपका, आपके पास सैमसंग का डिवाइस है तो मुझे बहुत खुशी होगी, आप इजीली इस फीचर को इनेबल कर पाएंगे। और आज की वीडियो में हम एम रखते हैं 600 लाइक्स का। तो मैं धीरे-धीरे अपने लाइक्स बढ़ाऊंगा। वैसे तो अब 500 लाइक्स का एम तो मेरा कंप्लीट हो चुका है। आप मुझे बहुत प्यार दे रहे हैं, मेरे वीडियो को बहुत अच्छे से लाइक कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन आज का वीडियो बहुत ही कमाल का है, तो प्लीज़ मुझे 600 लाइक्स ज़रूर देना। 600 लाइक्स का एम रखते हैं आज की वीडियो में। तो देखते हैं कि कितने जल्दी जो है 600 लाइक्स कंप्लीट होते हैं। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो FreeForm Window मतलब कि आपको स्प्लिट विंडो के बारे में पता होगा, शायद नहीं पता, वो भी मैं इसके इसमें बता दूंगा। फिर FreeForm Window, popup window, ठीक है, इन तीनों के बारे में पूरा यहाँ पे मैं डिटेल में बताऊंगा। फॉर एग्जांपल आप गैलरी ओपन करते हैं, यूट्यूब ओपन करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन नहीं है, ये आपके डिवाइस का फीचर है। या आप गैलेक्सी स्टोर ओपन करते हैं, चाहे कुछ भी ओपन करते हैं, कुल मिला के, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम पहले स्प्लिट विंडो के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। स्प्लिट विंडो एक्चुअली में इनेबल कैसे करेंगे? आप नीचे रिसेंटली में यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपकी एप्लीकेशंस यहाँ पे ओपन रहती हैं। सिंपली आपने अपनी रिसेंट एप्लीकेशंस यहाँ पे ओपन करनी है कुल मिला के, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम बात करते हैं स्प्लिट विंडो के बारे में, ठीक है। तो फिर मैं आपको तीनों के बारे में बताऊंगा, तो बहुत ही अमेजिंग वीडियो आज का होने वाला है, स्किप मत करना, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो है ऊपर जो आपका यहाँ पे यूट्यूब बन रहा है ना यहाँ पे, या फिर आपके यहाँ पे गैलरी का निशान बन रहा है यहाँ पे यूट्यूब का, यहाँ पे क्लिक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है, ओपन स्प्लिट स्क्रीन व्यू। चलिए इसको हम ओपन करते हैं। ओपन हो गया, नीचे कुछ और ओपन हो गया, मतलब कि नीचे मेरा मेन्यू ओपन हो गया, ऊपर मेरा यहाँ पे यूट्यूब ओपन हो गया, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप यूट्यूब में कुछ सर्च कर रहे हैं या फिर आप यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन ओपन कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे फेसबुक ओपन कर देता हूँ, तो यहाँ पे मैं फेसबुक ओपन कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं यूट्यूब, साथ में दोनों काम यहाँ पे कर लूँ, ठीक है। तो इसको बोलते हैं स्प्लिट विंडो। तो इसको आप रीसाइज नहीं कर सकते, जैसे कि इतना सा कर सकते हैं, ठीक है। मान लो इतना साइज़ किया, इसको हम नीचे बढ़ाएंगे लेकिन नीचे को नहीं जाएगा, ठीक है। तो ये स्प्लिट विंडो मतलब कि आप डबल विंडो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, आधी आधी स्क्रीन, ठीक है। ये तो हमारी स्प्लिट विंडो, ठीक है। अब यहाँ पे हम दूसरी ट्रिक के बारे में बात करते हैं। जो दूसरी मैंने आपको बताया उसके लिए भी आपको यहाँ पे जो यूट्यूब का आइकन बन रहा है या फिर कोई और एप्लीकेशन हो गई, कुछ भी हो गया। चलिए हम गैलरी को इस बार ओपन करते हैं। यहाँ पे यहाँ पे मिलता है ओपन पॉपअप व्यूज़, ठीक है। पॉपअप व्यू के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। चलिए पॉपअप व्यू यहाँ पे ओपन हो गया। पॉपअप व्यू में क्या होता है, जो ऊपर आपका ये निशान बन रहा है ब्लू ब्लू सा, यहाँ पे आप हाथ रखेंगे तो आप कहीं भी इसको ले के जा सकते हैं, ठीक है, ले गए। लेकिन यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ट्रांसपेरेंट का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप इसको ट्रांसपेरेंट भी कर सकते हैं इस तरह, ठीक है। ये ऑप्शन भी आपको यहाँ पे मिल रहा है ट्रांसपेरेंट करने का। फिर मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो मैं इसको यहाँ पे करूँगा तो इसको इस तरह भी कर सकता हूँ। इस तरह मैं जैसे गैलरी को रखा है यहाँ पे मैंने, चलिए इसको हम अंदर कर देते हैं। उसी तरह हम फॉर एग्जांपल यूट्यूब को ओपन करते हैं तो यूट्यूब को भी इस तरह कर सकता हूँ, ठीक है। Popup wind popup view popup view में इसको यहाँ पे इसको कर देता हूँ, ठीक है। यूट्यूब भी कर दिया, ठीक है। तो आप कोई भी एप्लीकेशन को ऐसे ही पॉपअप व्यू में मिनिमाइज़ कर सकते हैं, तो इसको बोलते हैं। तो यहाँ पे दोनों आ गई, गैलरी भी आ गई, हमारा यूट्यूब भी आ गया, ठीक है, समझ गए। तो अब हम करते हैं बात, ये तो हो गया हमारा जैसे कि पॉपअप व्यू, ठीक है, ये हमारा पॉपअप व्यू है। अब करते हैं हम इसको रिसाइज कैसे करना है। तो रिसाइज का ऑप्शन तो यहाँ पे मिल नहीं रहा है, जैसे कि आप देखते हैं फुल स्क्रीन हो गया, ठीक है। चलिए इसको मैं यहाँ पे करूँगा तो ये रिसाइज नहीं हो पा रहा है, जैसे कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, लेकिन FreeForm Window से आप इसे रिसाइज कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, तो ध्यान से देखना, ठीक है। अगर आपके डिवाइस में FreeForm Window में, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, चलिए इसको मैं पॉपअप व्यू में लेके आता हूँ, ठीक है। इसको रिसाइज करना है, कैसे करना है, तो मैं यहाँ पे इसको स्क्रीन पे इस तरह करूँगा, जैसे कि, तो कई बार होता है कई बार नहीं होता है। ये देखते हो रिसाइज हो गया, छोटा हो गया, तो इसको लंबा भी कर सकता हूँ मैं यहाँ पे। तो ये इसको बोलते हैं FreeForm Window. अगर आपके डिवाइस में ये चीज़ वर्क नहीं कर रही है तो इसको कैसे इनेबल करना है वो मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। किसी डिवाइस में क्या होता है कि ये फीचर वर्क तो करता है लेकिन वो फीचर ऑन करना पड़ता है। लेकिन कुछ डिवाइस ऐसे होते हैं जैसे कि मेरे पास सैमसंग का डिवाइस है, इसमें मुझे ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, FreeForm Window ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये वर्क करता है। लेकिन FreeForm Window आपने इनेबल कैसे करना है अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। अगर वर्क नहीं कर रहे हैं, ठीक है, उसके लिए जाना होगा आपको सेटिंग वाले ऑप्शन में, फिर जाना है अपने डेवलपर ऑप्शन में। तो इनेबल कैसे करना है आपको पता है, अबाउट फ़ोन में जाना है, बिल्ड नंबर पर सात बार क्लिक करना है, उसके बाद ये इनेबल हो जाता है, ठीक है। तो आपने नीचे को स्क्रॉल डाउन करना है, फिर लास्ट में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। सॉरी यहाँ पे क्लिक हो गया, कैंसिल करो, इनेबल FreeForm Window, ठीक है। तो मैंने ये यहाँ पे इनेबल नहीं किया था, लेकिन सैमसंग डिवाइस में वर्क करता है। अगर आपके डिवाइस में ये नहीं ऑप्शन ऑन हो रहा तो आपने डेवलपर ऑप्शन में जाके इनेबल FreeForm Window को इनेबल कर देना है, उसके बाद ये फीचर वर्क करने लगेगा, समझ गए। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, और हाँ आज 600 का एम, 600 लाइक्स का एम पूरा होना चाहिए। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।